Hello students, welcome to Sci-Fi Study. Students, यह एक Viral question है जो कि हर प्रकार के competitive exam में पूछा जाता है और अक्सर 90% स्टूडेंट्स इस प्रॉब्लम को गलत करके आ जाते हैं। जी हाँ, 90% स्टूडेंट्स इस प्रॉब्लम को गलत करके आ जाते हैं क्योंकि क्वेश्चन का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वह उन्हें नहीं पता होता है और प्रश्न आपका गलत हो जाता है। इस वीडियो को रोककर एक बार आप अपने आंसर आपका क्या है वह एक बार व्यक्त करें और उसके बाद इस वीडियो के सलूशन को देखें और अपने आंसर को मिलाएं कि क्या आपका आंसर सही है अथवा गलत है। शायद मेरे हिसाब से जो आपका आंसर होगा वह यह होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है करड़ी में माइनस चार गुणे करड़ी में माइनस चार, तो आप यह कर देंगे कि चार का चार में गुणा तो चार चौके सोलह हो जाएगा और माइनस माइनस मिलकर प्लस और सोलह का वर्गमूल चार हो जाएगा, चार आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका आंसर गलत होगा, आपका आंसर चार नहीं होगा। ठीक है, अगर आपका आंसर चार आ रहा है तो कहीं ना कहीं आपका आंसर गलत है और इस वीडियो को पूरा देखने की आपको जरूरत है। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा इसका राइट आंसर और कैसे इसको सॉल्व करेंगे। वीडियो के एक एक स्टेप को समझिएगा स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखिए करड़ी में माइनस चार है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, करड़ी में माइनस चार को यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग चार गुणे माइनस एक। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए गुणे, यहाँ पे भी इसको भी ऐसे ही लिख सकते हैं चार और गुणे माइनस एक। यहाँ पे यह जो माइनस करड़ी के अंदर है इसको हम डायरेक्ट बाहर यह नहीं जाता है। ठीक है, तो अब इसको और क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि करड़ी में चार गुणे करड़ी में माइनस वन, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, गुणे यहाँ पे भी वैसे ही करड़ी में चार और गुणे करड़ी में माइनस वन। ठीक है, अब यहाँ पे चार का वर्गमूल क्या हो जाता है दो गुणे यहाँ पे करड़ी में माइनस वन गुणे यहाँ पे करड़ी में चार का वर्गमूल दो और यहाँ पे क्या हो जाएगा करड़ी में माइनस वन। ठीक है, असली कॉन्सेप्ट यहीं पे छुपा हुआ है स्टूडेंट्स। जब कोई संख्या यहाँ पे करड़ी में यह दोनों हैं, करड़ी में माइनस वन और करड़ी में माइनस वन, तो इन दोनों का जब गुणा होगा तो वह माइनस वन आएगा, न कि वह प्लस में होगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। कुछ बच्चे यह सोचते होंगे कि करड़ी में माइनस वन गुणे करड़ी में माइनस वन, तो यह करड़ी में वन हो जाएगा, माइनस माइनस मिलकर प्लस, यानी करड़ी में वन हो जाएगा और वन का वर्गमूल वन ही होता है, तो यह आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे जब कोई संख्या करड़ी में है और करड़ी में माइनस वन और करड़ी में माइनस वन का गुणा होगा तो आपका आंसर माइनस वन आता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, असली कॉन्सेप्ट यहीं पे है स्टूडेंट। तो अब यहाँ पे यह क्या हो गया, देखिए दो का दो में गुणा तो चार हो जाएगा ठीक है, दो का दो में गुणा तो चार हो जाएगा और करडी में माइनस वन गुणे करडी में माइनस वन, तो यह आपको हमने बताया कि क्या होता है, माइनस वन होता है। अब चार गुणे माइनस वन तो यह क्या हो जाएगा, माइनस चार। यह आपका राइट आंसर है, ठीक है, माइनस चार आपका राइट आंसर है। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की क्वेश्चन के एक एक स्टेप को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। स्टूडेंट्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक शेयर करें ताकि किसी भी competitive exam में अगर इस प्रकार का प्रश्न आता है तो उन्हें सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। धन्यवाद। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।